दोस्तों याद करिएगा 12 तारीख को, यानी जब 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट हुआ था Bihar के अंदर, उसके बाद से लगातार पहले तीन RJD के विधायकों को तोड़ा गया था। कैसे तोड़ा गया था ये पहले ही कहानी मैं आपको बता चुका हूं, आप समझ चुके हैं। लेकिन सत्ता में आने के बाद, फ्लोर टेस्ट पास करने के बाद दो और RJD के विधायक और दो कांग्रेस के विधायकों को तोड़ा गया था। इस तोड़ो खेला को लगातार अंजाम देने की कोशिश बीजेपी और जनता दल यूनाइटेड Bihar के अंदर दे रही थी, लेकिन वो समझ ही नहीं पाए कि Bihar में बीजेपी को एक करारा झटका लगने जा रहा है। जी हां, एक बहुत जबरदस्त तरीके से और बड़े तरीके के साथ Tejashwi Yadav ने बीजेपी को बहुत बड़ा झटका दिया है। जिस सहनी समाज को साधने की कोशिश लगातार बीजेपी के नेता खासकर सम्राट चौधरी कर रहे हैं, उसी सहनी समाज से जुड़े हुए बीजेपी के कद्दावर नेता ने अपने हजारों समर्थकों के साथ बीजेपी को अलविदा कह दिया और RJD में शामिल हो गए। खबर सिर्फ इतनी भर नहीं है, इसके फौरन बाद lalu prasad yadav का एक ऐसा बयान सामने आया है जिसे सुनने के बाद patna से लेकर दिल्ली तक बैठे तमाम बीजेपी के नेताओं के पेट में मरोड़ उठने लगी है। नमस्कार, मैं हूं प्राज्वल गौतम और आप देख रहे हैं News Circle. ये तो देखिए आप सभी जानते हैं कि Bihar की सियासत की जब जब बात होती है तो lalu prasad yadav का ही जिक्र होता है। lalu prasad yadav Bihar की सियासत के भीष्म पितामह हैं, ये बात खुद बीजेपी के तमाम दिग्गज नेता भी मानते हैं। वो बात अलग है कि कैमरे के सामने सिर्फ चारा घोटाला कह देना, घोटालेबाज कहना, भ्रष्टाचारी कह देना, परिवारवादी कह देना, तमाम बातें कर लीजिए, लेकिन हकीकत हर कोई जानता है कि मजे हुए खिलाड़ी lalu prasad yadav है। मैं lalu prasad yadav ने ऐसा क्या कहा अमित शाह के लिए जिसके बाद एक एक बीजेपी के छोटे से लेकर बड़े नेता के पेट में मरोड़ हुई, वो बाद में बताऊंगा। लेकिन सबसे बड़ी खबर बताने जा रहा हूं कि Tejashwi Yadav ने बीजेपी के एक दिग्गज नेता को तोड़ लिया है। यानी वो RJD में न केवल शामिल हुए बल्कि उनके साथ एक पूरा का पूरा समाज, सहनी समाज भी उठकर RJD में शामिल हो गया है। खबर पढ़िए, दैनिक जागरण ने इस खबर को छापा। दैनिक जागरण ने क्या लिखा है, इन्होंने बताया कि अब Tejashwi Yadav ने नीतीश के साथ किया खेला, जेडीयू के इस दिग्गज नेता को RJD में कराया शामिल। बताया गया है, इसमें खबर जो नीचे लिखी है, इस बताया कि जनता दल यूनाइटेड के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष विजय सहनी जनता दल यूनाइटेड से इस्तीफा देकर आज अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ RJD में शामिल हो गए। बुधवार को RJD कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह में RJD के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी ने सहनी और उनके समर्थकों को RJD की सदस्यता दिलाई। कौन है देखिए, सहनी को पहले समझ लीजिए, आपको लग रहे हो हल्के आदमी, हर एक समाज की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। बताया गया सहनी Bihar की एनडीए सरकार में Bihar राज्य मछुआरा आयोग के उपाध्यक्ष रह चुके हैं। साथ ही 2014 के लोकसभा चुनाव में वैशाली लोकसभा चुनाव क्षेत्र से जेडीयू की टिकट पर चुनाव भी लड़ चुके हैं। जेपी सेनानी सहनी पूर्व केंद्रीय मंत्री कैप्टन जय नारायण निषाद के रिश्तेदार हैं। मिलन समारोह में सिद्दीकी ने कहा कि वर्तमान राजनीतिक परिवेश में समाजवाद और सामाजिक न्याय के प्रति आस्था रखने वाले लोगों का विश्वास और आकर्षण RJD के प्रति काफी बड़ा है। और इसी के साथ खेला शुरू करना पड़ा बीजेपी को, मिशन प्लान सहनी पर कि उस समाज को जोड़ने के लिए उनको सम्मान दिया जाएगा, उनके लिए ये किया जाएगा। सोचिए 2005 से लेकर अब तक सत्ता में रही बीजेपी जनता दल यूनाइटेड के साथ सहनी समाज को दरकिनार किया जाता रहा, लेकिन जैसे ही उनकी पार्टी का एक बड़ा नेता टूट कर चला गया RJD में, उसके फौरन बाद ही याद आया बीजेपी को कि Bihar में तो सहनी समाज भी रहता है, तो सहनी समाज को साधने के लिए अब सम्राट चौधरी को लगाया गया है। ये तमाम चीजें की जा रही, तमाम बातें की जा रही है, यानी एक बहुत बड़ा विकेट गिर गया है। इसे इस मायने में समझिएगा दोस्तों, क्योंकि Bihar की अगर राजनीति की बात करते हैं तो उसमें पिछड़े, अति पिछड़े और दलित और अति दलित की जरूर बात होती है। मांझी के मुंह से सुनिए, nitish kumar के मुंह से सुनिए, ये तमाम नेता इसी बारे में बात करते हैं। यानी Bihar की राजनीति इन्हीं के इर्द गिर्द घूमती है। इस ऐसे में पासवान समाज को, सहनी समाज को, इन सबको दरकिनार नहीं किया जा सकता, मांझी समाज को दरकिनार नहीं किया जा सकता। फिलहाल एक बहुत बड़ा झटका लग चुका है बीजेपी को, क्योंकि ऐसे में जब इनकी पार्टी का एक बड़ा नेता टूट कर पहुंच जाए जो उनके पांच पांच विधायकों पर भारी पड़ सकता है, ऐसे में बीजेपी की सांसें फूल गई हैं। लेकिन सांसें सिर्फ इस नेता के जाने से नहीं फूली। दरअसल lalu prasad yadav ने एक ऐसा बयान दे दिया, उसके बाद सिट्टी पिट्टी गोल हो गई है बीजेपी के नेताओं की, वो बौखला गए हैं। देखिए क्या लिखा है एबीपी न्यूज ने, माफिया को उल्टा लटका कर सीधा कर देंगे अमित शाह के बयान पर lalu yadav ने दिया यह जवाब, भड़की बीजेपी। आपको याद होगा अभी हाल ही में patna पहुंचे थे अमित शाह मोदी जी की रैली के बाद, जो फ्लॉप हो गई थी, उसके बाद वो वहां पहुंचे थे। वहां पर पहुंचने के फौरन बाद क्या किया कि उन्होंने एक बयान दिया मंच पर खड़े होकर। बयान देने की तो उनकी आदत है ही है कि माफिया को, भू माफिया को, बालू माफिया को उल्टा लटका देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। वो बात अलग है, इन्हें अपनी पार्टी या इनकी पार्टी को सपोर्ट करने वाले नेता नजर नहीं आते, जिनको लेकर खुद जनता दल यूनाइटेड के विधायक गोपाल मंडल ने कहा था कि RJD के जिन विधायक प्रहलाद यादव ने बगावत की है RJD से, उनकी डील बीजेपी से या जनता दल यूनाइटेड से इसी शर्त पर हुई है कि वो बालू कारोबारी हैं, ऐसे में उनका बालू फ्री कर दिया जाएगा। अगर अगर बालू फ्री कर दिया जाएगा तो सोचिए सरकार को, Bihar की अर्थव्यवस्था को कितना नुकसान पहुंचेगा। यानी माफिया उनकी नजर में प्रहलाद यादव नहीं है, उनकी नजर में कौन है? सुभाष यादव, जो lalu prasad yadav के करीबी है, और इसीलिए ईडी ने उनके दफ्तर, उनकी अलग अलग ठिकानों पर छापेमारी की थी। पहले खबर पढ़कर बता देता हूं क्या इसमें लिखा है कि patna के पालीगंज में एक जनसभा को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा था कि माफिया को उल्टा कर लटका कर सीधा कर देंगे। उस पर lalu prasad yadav ने प्रतिक्रिया दी। इन्होंने क्या कहा मैं पढ़कर बता देता हूं। इसमें बताया कि अमित शाह ने कहा था कि माफिया को उल्टा लटका कर सीधा कर देंगे। इस पर lalu yadav ने कहा कि अमित शाह एक बार लिफ्ट में फंसे थे ना, फिर फंसेंगे। बता दें कि अमित शाह 2015 में जब एक बार patna आए थे तो गेस्ट हाउस में के लिफ्ट में फंस गए थे। उस वक्त लालू ने कहा था इतना मोटा आदमी को लिफ्ट में घुसना ही नहीं चाहिए, Bihar का लिफ्ट छोटा छोटा है। देखिए एएनआई ने इसे ट्वीट भी किया है, वो 2015 की ये खबर है, तारीख भी मैं पढ़कर बता देता हूं, ये 21 अगस्त की खबर है। एएनआई ने ट्वीट किया था इनका बयान, इतना मोटा आदमी को लिफ्ट में घुसना ही नहीं चाहिए, Bihar का लिफ्ट छोटा है, छोटा छोटा है, lalu prasad yadav ने अमित शाह के लिए कहा था। लेकिन इस जैसे ये बयान lalu prasad yadav का निकलकर सामने आया, वैसे ही सम्राट चौधरी जो उनके चेले रहे हैं, lalu prasad yadav के चेले रहे हैं, वो अपने गुरु को ज्ञान देने लगे। पढ़ी क्या लिखा है, lalu prasad yadav की इस टिप्पणी पर बीजेपी भड़क गई है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने lalu yadav पर हमला बोला, कहा कि lalu yadav ने कभी गंभीर बात नहीं कही। अमित शाह ने माफिया को संदेश दिया है, ठीक बात है, अपराधी को छोड़ा नहीं जा सकता, वो भी बहुत अच्छी बात है। 24 घंटे में रिजल्ट मिल गया, रिजल्ट मिला, क्या मिला देखिए कि ईडी ने lalu yadav के करीबी सुभाष यादव को रेत खनन मामले में गिरफ्तार किया है और इसी पर सम्राट चौधरी बोल रहे थे। सोचिए, उधर अमित शाह ने कहा माफिया को नहीं छोड़ेंगे, अपराधियों को नहीं छोड़ेंगे, मैं कह रहा हूं, फिर कह रहा हूं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसका 24 घंटे में रिजल्ट मिल जाने का मतलब क्या होता है? क्या होता है 24 घंटे में रिजल्ट मिल जाने का? केवल विपक्षी पार्टी के नेताओं के खिलाफ कार्रवाई। मैं फिर कहता हूं, अगर सुभाष यादव के साथ है तो बिल्कुल होनी चाहिए कार्रवाई, लेकिन क्या बीजेपी के नेता बता सकते हैं वो पाक साफ हैं? गोपाल मंडल के उस बयान का आया कि भर्त्सना, निंदा या उसको खारिज करने का काम जेडीयू या बीजेपी की तरफ से क्यों नहीं कहा गया, किया गया जब प्रहलाद यादव के लिए उन्होंने कहा कि इसी डील के साथ वो आए हैं कि उनके लिए बालू फ्री कर दी जाएगी, क्या वो माफिया नहीं कहलाए जाएंगे? क्योंकि वो मोदी और शाह के दरबार में माथा टेक चुके हैं। ये अमित शाह का बयान हर कोई जानता है, वो विपक्षी पार्टी के नेताओं के लिए था, उनको बताने के लिए था कि वक्त बहुत करीब है, ऐसे में आराम से अपनी अपनी पार्टी को दगा देकर बीजेपी ज्वाइन करिए और फिर जनता दल यूनाइटेड के साथ आ जाइए। यही तो काम करवाया जा रहा है, कहां नहीं हो रहा है। झारखंड में एक दिन पहले खुलासा हो गया, झारखंड की कांग्रेस की जो विधायक हैं अंबा प्रसाद, उन्होंने साफ साफ कह दिया आरएसएस और बीजेपी के नेता ऑफर लगातार दे रहे थे, नहीं आई तो ईडी की छापेमारी हो गई। तो यही तो काम करवा रहा है अमित शाह। और अगर ऐसा नहीं है तो जांच करवाइए एक एक विधायक की, जितने विधायक हैं ना उन तमाम विधायकों की जांच करा लीजिए, पता लग जाएगा कौन कितना बड़ा रेत बालू माफिया है। फिलहाल इसी बात से छटपटाई हुई है बीजेपी की, उन्होंने तो 5 विधायक तोड़े थे, यहां तो एक पूरा का पूरा समाज ही बीजेपी से अलग कट गया। नमस्कार।